देखो, अगर लाइफ में सक्सेस होना है ना, तो एक ऐसी स्किल मैं आपको बताता हूँ जिसको सीखने के बाद आप कहीं हार नहीं मानेंगे, किसी बंदे से पीछे नहीं होंगे, और वह पब्लिक स्पीकिंग स्किल। अब बहुत सारे लोगों के मन में ये प्रश्न आता है, पब्लिक स्पीकिंग का मतलब क्या स्टेज पे बोलना है? नहीं, पब्लिक स्पीकिंग का मतलब है पब्लिक में चाहे इंडिविजुअल व्यक्ति से बात करें या ग्रुप ऑफ पीपल से बात करें। अगर आपके अंदर अच्छी कम्युनिकेशन स्किल है, आप अपनी बात को कॉन्फिडेंटली सही शब्दों के उतार चढ़ाव के साथ ठीक तरीके से रख सकते हैं, तो आप किसी भी व्यक्ति के दिल पर राज कर सकते हैं। इसीलिए एक स्टूडेंट के लिए public speaking skills in different different manner बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप एक अच्छे पब्लिक स्पीकर बनना चाहते हैं, आप लोगों को इंस्पायर करना चाहते हैं, तो सबसे पहली जो चीज़ है ना, आपकी आवाज़ में वो दम होना चाहिए कि सामने वाले व्यक्ति को स्पष्ट रूप से सुनाई दे। नंबर दो, जिस विषय पर आप बात करने जा रहे हैं ना, वो विषय आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए कि इस विषय की जानकारी आपसे बेहतर किसी और व्यक्ति के पास नहीं है। ये कॉन्फिडेंस भी होना चाहिए मन में। नंबर तीन, जिस व्यक्ति से आप कम्युनिकेट करने जा रहे हैं ना, उसकी आंखों में देखें। आंखों में देखकर जब बात करते हैं तो सामने वाले व्यक्ति के माइंड को एक तरह से आप हैक कर लेते हैं, मतलब अपनी तरफ आकर्षित कर लेते हैं। नंबर चार, पब्लिक स्पीकिंग स्किल्स में सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि आपका जो बॉडी लैंग्वेज है ना, वो भी बहुत बड़ा इंपैक्ट सामने वाले व्यक्ति पर डालता है। मतलब आपकी बॉडी भी पूरी बोले, आपके हाथ, आपका चेहरा, आपके हाव भाव, ये बात को जाहिर करें कि कौन सी बात आप कैसे कहना चाह रहे हैं। नंबर पांच, पब्लिक स्पीकिंग में सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता है कि आप किस भाषा में बोल रहे हैं, फर्क इस बात से पड़ता है कि आप कितना सटीक बोल रहे हैं। तो सही भाषा का चयन करें। कई बार देखा है कि लोगों को इंग्लिश नहीं आ रही तब भी इंग्लिश में बोल रहे हैं, या पंजाबी नहीं आ रही तब भी पंजाबी बोलने की कोशिश कर रहे हैं। तो जिस भाषा में आपका हाथ सेट है ना, उसी भाषा में आप बोलें। नंबर छः, पब्लिक स्पीकिंग का सबसे इंपॉर्टेंट रोल ये भी बताता है कि आपको ये भी आइडेंटिफाई करना है कि जिन लोगों के सामने आप बोल रहे हैं वो लोगों के लिए उस तरह का कंटेंट रिलेवेंट है या नहीं। कई बार मान लीजिए आप सीनियर सिटीजन के साथ बैठकर यंगस्टर्स वाली बातें कर रहे हैं, या यंगस्टर्स के साथ बैठकर सीनियर सिटीजन वाली बातें कर रहे हैं, या बिजनेस ओनर के साथ बैठकर जॉब क्लास की बात कर रहे हैं, जॉब क्लास के साथ बैठकर बिजनेस ओनर की बातें कर रहे हैं, तो आपका सब्जेक्ट कोरिलेट करना चाहिए, ऑडियंस के टेस्ट एंड प्रेफरेंस के हिसाब से होना चाहिए। कभी भी ऐसे शब्दों का चयन ना करें जो सामने वाले व्यक्ति की भावनाओं को ठेस पहुंचा दे। एक अच्छे पब्लिक स्पीकर की यह पहचान है कि वो ऐसे शब्दों का चयन करता है कि कड़क बात कहना भी चाहता है ना, तो वो सही शब्दों के हिसाब से कहता है। आठवीं इंपॉर्टेंट बात यह कि पब्लिक स्पीकिंग का सबसे बेहतरीन नियम यह कहता है कि आप हमेशा समय से पहले पहुंचे ताकि आप कभी भी हड़बड़ाहट में ना हो। और इंपॉर्टेंट बात, जब भी आपको लगे कि मेरा गला ड्राई हो रहा है तो टेक अ लॉन्ग ब्रीद, लंबी सांस लें और पानी को ज़रूर सिप करके पिएं। इससे आपका जो ड्राइनेस है गले की वो कम होगी और आप अच्छे तरीके से अपनी बात को रख पाएंगे। और नंबर दस, सबसे इंपॉर्टेंट, अपने विषय के विशेषज्ञ बने। उसी विषय पर बात करें जिसमें आपको महारत हासिल है। ऐसा कोई विषय ना चुने जो आपके टेस्ट एंड प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग ना हो। ऑडियंस को भी कोरिलेट करना है, उसी हिसाब से आपका सब्जेक्ट भी तैयार होना चाहिए। ये दस विशेष बातें अगर आप ध्यान रखते हैं तो आप बेहतर पब्लिक स्पीकर बन सकते हैं।